Hello and welcome to the studio members. Bajaj finance को आज के दिन हम trade कर रहे हैं एंड इसके अंदर हमने अपनी एक एंट्री ली है बाई साइड में डबल सेवन टू वन की रेंज पर। एग्जैक्ट यहाँ पर double seven two, order book open कर लेते हैं, डबल सेवन टू जीरो पर अपनी एंट्री है एंड हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ हमने अपना ये trade एग्जीक्यूट किया है। एंड ये जो दो ऑर्डर हमारे नीचे की दिशा में आप देख रहे हैं लगे हुए, हंड्रेड क्वांटिटीज़ का ये जो ऑर्डर हमारा रिजेक्ट हो गया था फंड शॉर्टेज की वजह से, एस्प्रेसो ने सारा का सारा पैसा अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया था और वो हमको मालूम नहीं था। सो जस्ट <laughs> ऑर्डर लगाने से थोड़ी देर पहले ही वो पैसा हमने अपना ट्रांसफ़र किया था। सो उसके थोड़ी देर के बाद फिर से हमने अपना हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर बाई साइड में एग्जीक्यूट किया था। ओके, सो ये एक ऑर्डर चल रहा है हमारा डबल सेवन टू जीरो पर और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एटीन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हम प्रॉफिट में एटीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड लीजिए। प्राइस भी थोड़ा सा अप डाउन अप डाउन कर रहा है एंड अभी बारी है इसके अंदर स्टॉप लॉसेस लगाने की, तो जल्दी से हम इसके अंदर अपना एक स्टॉप लॉस लगाएंगे। स्टॉप लॉसेस के लिए हम seven six nine one point eight zero की रेंज का यूज़ करेंगे एंड <laughs> प्राइसेस के मूवमेंट कितने अच्छे हो रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले जल्दी से हम अपना स्टॉप लॉस पुट करते हैं। Okay, and position, position book open है, square of N S C S L market, paste seven six nine one point eight zero, perfect. And processing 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 processing, perfect. तो ऑर्डर अपना लग चुका है एंड ऑर्डर बुक में जाकर के कंफर्म करते हैं। पेंडिंग ऑर्डर हमारा रखा हुआ है एक seven six nine one point eight zero पर हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का एंड इस वक्त की जो पोजीशन बुक में अपना प्रॉफिट चल रहा है overall four hundred and five four thousand five hundred rupees के आसपास का अपना प्रॉफिट रनिंग है। अब बारी आ जाती है बजाज फाइनेंस के एनालिसिस की। आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा, किस पॉइंट पर वॉल्यूम्स आती है, जो अक्सर हमने आपसे बताया है कि किसी भी अगर एक इंपॉर्टेंट रेंज को प्राइस ब्रेक करेगा, अगर किसी एक इंपॉर्टेंट रेंज को प्राइस ब्रेक करता है तो वहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स देखने को मिलेंगे और अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स नहीं आते तो इसका मतलब वो ब्रेकआउट कहीं ना कहीं फेल होने के चांसेस रखता है। मेरा ऐसा मानना है कि प्राइस में जो रेंजेस अभी हमने आपको ड्रॉ करके दी थी, ब्लैक वाली रेंजेस अपने टेलीग्राम ग्रुप में आप लोगों के साथ जो हमने शेयर की थी, उनके हाइस को अगर प्राइस ब्रेक करता है तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स कंपलसरी हैं। I think मेरी समझ से, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर वॉल्यूम्स आने चाहिए। कुछ भी ऐसा नहीं है या फिर हमें कुछ ऐसा नहीं मालूम है कि वहाँ पर वॉल्यूम्स आएंगे, लेकिन हाँ वो जगह कुछ ऐसी होती है कि जिसके ब्रेकआउट्स के लिए वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए धीरे धीरे करके बजाज फाइनेंस के अंदर वॉल्यूम्स आने शुरू हुई हैं एंड वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स भी हमें देखने को मिलेंगे। और जब आप हायर टाइम फ्रेम पर देखेंगे, डेली टाइम फ्रेम पर देखिए, डेली टाइम फ्रेम पर भी प्राइस अपने स्विंग्स को ब्रेक कर रहा है। ये वाली जो कुछ रेंजेस हैं, ओके, प्राइस उसी रेंज से अपने सपोर्ट्स फाइंड कर रहा है एंड सपोर्ट्स के बाद में अगर अपनी रेंजेस को प्राइस अप साइड की तरफ ब्रेक कर देता है ये वाले पॉइंट्स को, तो इनके ऊपर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेंगे। एंड अगेन जो इस वाली रेंज के पास में सबसे बड़ा जो हाई लगा था मेरा, वो इस ब्लैक वाली कैंडल पर था। चांसेस है कि प्राइस अपनी इस वाली रेंज को भी अप साइड की तरफ ब्रेकआउट कर दे। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, जो चीज़ अभी हमने बताई आपसे कि यहाँ पर स्विंग्स ब्रेकआउट हो रहे हैं और प्राइस अपने इन स्विंग्स के पास में सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट्स ले रहा है अलग बात है, लेकिन अभी जब हम higher time lower time frame पर देख रहे हैं तो वहाँ पर क्या हो रहा था, लोअर टाइम फ्रेम्स पर प्राइस ने आज एक गैप अप ओपनिंग दी थी। प्राइस ने कल क्लोजिंग यहाँ पर दी और आज एक गैप अप ओपनिंग दे दी। गैप अप ओपनिंग के साथ ही साथ अगर हम इन वाले स्विंग्स को मार्क कर लें तो प्राइस ने देखिए क्या किया है, इन स्विंग से सपोर्ट लेकर के अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की है, अपने लोस को, अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट किया और वापस से प्राइस अपनी 915 की रेंज के अंदर ही क्लोज करके trade करने लगा। तो जिस कैंडल के थ्रू प्राइस हमारा अंदर की दिशा में गया था, इनर जाकर के क्लोजिंग की थी, सो उस रेंज पर ही ये सपोर्ट फाइंड करने लगा। अभी जो कॉन्सेप्ट हमने आपको यहाँ पर क्लियर किया है, अभी उसी कॉन्सेप्ट को हम लोग चलते हैं सीधे ड्राइंग्स पर समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जब हम ड्राइंग्स पर समझते हैं तो बहुत सारी चीज़ें और भी अच्छी तरह से क्लियर होती हैं। जैसे कि एक स्विंग है अपना, आज के दिन मार्केट ने क्या किया है, अपने जस्ट इस वाले स्विंग को ब्रेक करके इस तरह से इसके ऊपर सपोर्ट लेने की कोशिश की है। तो जितनी भी कैंडल्स हमारी फॉर्म हो रही हैं इसके ऊपर, वो यहाँ पर बन रही हैं इस तरह से। प्राइस नीचे जाने की कोशिश करता है, वापस अप साइड की तरफ आता है और जहाँ तक इसने ट्रेवल किया वहाँ तक एक वीक बन जाती है। ओके, तो इस तरह से हमें रिजेक्शंस भी दिखते हैं। वापस प्राइस यहाँ पर यहीं पर ये trade कर रहा है। आज के दिन हमने क्या किया है कि प्राइस को इसी रेंज से उठाया है एंड अपर रेंज तक ले जाने की कोशिश की। जो नेक्स्ट इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये इसका अपना एक टारगेट हो सकता है। ओके, तो प्राइस पूरी तरह से हमारे एक सपोर्ट पर है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में प्राइस ने जिस रेंज पर अपनी क्लोजिंग की थी वहां से गैप अप ओपनिंग दी है एंड प्रीवियस डे के सपोर्ट पॉइंट के ऊपर प्राइस हमारा ट्रेवल कर रहा है। हायर टाइम फ्रेम पर जब हम देख रहे हैं तो हायर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमको एक सटीक रेजिस्टेंस पॉइंट पर नजर आ रहा है। अब प्राइस अगर मेरा डबल सेवन एट फाइव की रेंज को अपसाइड में ब्रेक कर देता है तो मूवमेंट हमको अच्छी मिलेंगी, बिकॉज प्राइस अपने प्रीवियस जितने भी रेजिस्टेंस है उनको ब्रेक कर चुका है ऑलरेडी। ओके, तो अभी वेट करते हैं, प्राइसेस के ब्रेकआउट का कोई अच्छा सा मूव होता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। ओके, आई थिंक ये क्लियर हुआ होगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। सो हम लोग अपना trade एंजॉय करते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। Okay, <laughs> so thank you. So members, जिस तरह से हम लोगों ने एनालाइज किया था कि प्राइसेस में बजाज फाइनेंस के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेंगे, तो देखिए प्राइस ने क्या किया है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिए हैं। जो भी लेटेस्ट दस बजकर बीस मिनट की कैंडल बनी, इसने सात तारीख के बाद से जितने भी वॉल्यूम्स थे सभी के ब्रेकआउट्स कर दिए हैं। यहाँ पर देखिए आप, ओके, और अभी प्राइस हमारा रेजिस्टेंस लेवल पर है।
वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हो रहे हैं और प्राइजेस के भी ब्रेकआउट्स अच्छे अच्छे मूव्स के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट दिए हैं। एंड अभी थोड़ा सा समय है कि प्राइस हमारा रिट्रेसमेंट कर सकता है और अगर रिट्रेसमेंट करने से पहले पहले ये हमारे टारगेट पॉइंट यानी कि seven eight four one point one zero तक पहुंचता है तो हम यहीं से चुपचाप बाहर निकल जाएंगे, जितना ही प्रॉफिट हो रहा होगा लेकर के निकल जाएंगे। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है हमारा ten thousand four hundred nine thousand rupees के लगभग का चल रहा है, टेन थाउजेंड। ओके, सो इसको चलने देते हैं। एंड फिर से वही चीज़ आती है कि एनालिसिस आपकी किस तरह की है, लेवल्स को आप किस तरह से आइडेंटिफाई करते हैं, आइडेंटिफिकेशन के बाद किस कॉन्फिडेंस के साथ आप अपने trade को एंजॉय करते हैं। हमेशा बोलते हैं, हम हर बार बोलते हैं, यही एक चीज़ है जो कि trader को बचा सकती है, वो है उसका मनी मैनेजमेंट एंड उसका रिस्क मैनेजमेंट। कभी मत भूलिएगा इसको। एनालिसिस एक बार गलत हो जाए एक्सेप्टेड है, बट रिस्क मैनेजमेंट में गड़बड़ी एक्सेप्टेड नहीं है। चलिए eleven hundred eleven thousand rupees के लगभग अपना trade चल रहा है। आई थिंक टारगेट्स को थोड़ा बहुत क्या और स्ट्रेच किया जा सकता है। डाउन से लेकर के अप साइड में लगभग दो परसेंट का मूव हो चुका है। आई थिंक बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए हमें। हम्म। हम एक काम करते हैं, सात हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये दस पैसे अपने टारगेट्स बुक करेंगे। <laughs> ये हमारा पहला trade है। इसके अलावा भी एक ओ एन जी सी का आई थिंक हमने trade किया था, याद है हमको, जिसमें दो या तीन कैंडल्स के अंदर ही हमको टारगेट मिल गए थे। और यहाँ पर क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स इंटू फाइव, लगभग तीस मिनट के अंदर अंदर हमको टारगेट्स मिल रहे हैं। अगर हम टारगेट्स को बुक कर लेते हैं तो, तो थर्टी मिनट्स के अंदर अंदर हम लोगों ने यहाँ पर कितने रुपीज़ की अर्निंग हम बोल सकते हैं, eleven hundred, eleven thousand rupees की। सो चलिए इसके अंदर हम लोग सबसे पहले अपने प्रॉफिट्स को बुक करने की कोशिश करते हैं। कॉपी, ऑर्डर बुक में चलते हैं, जो स्टॉप लॉस ऑर्डर है हमारा इसको कैंसिल करते हैं, कैंसिल, ओके। एंड वापस आ जाते हैं पोजीशन बुक में। देखिए प्राइस और भी स्पीड से अपसाइड की तरफ जा रहा है, टारगेट्स के भी ऊपर निकल गया है प्राइस। प्रॉफिट्स अच्छे खासे इंक्रीज हो रहे हैं यहाँ पर थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। हम यहाँ पर बुक करने की कोशिश करेंगे जो भी प्राइस मिलेगा, आ, यही ले लेते हैं। Copy seven eight five three point nine zero square of N S C. यहाँ पर हमने अपना बाइंग का ऑर्डर लगा दिया, सेलिंग का ऑर्डर लगा दिया है, आप देख सकते हैं। पेंडिंग ऑर्डर हमारा पड़ा हुआ है seven eight five four point three zero पर। पोजीशन बुक अभी तक सारी क्वांटिटीज़ अपनी लगी हुई हैं, लीजिए सारी क्वांटिटीज़ अपनी निकल गई।
परफेक्ट। एंड ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है पोजीशन बुक में आप देख सकते हैं, टोटल जो प्रॉफिट अभी का ऑर्डर बुक में, सेल का जो ऑर्डर था अपना हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का seven eight five four point three zero यहाँ पर हमारा निकल चुका है और जो प्राइस भी हमको मिला है एग्जैक्ट वही प्राइस है seven eight five four point three zero, seven eight five four point three zero का। सो यहाँ से हम लोग बाहर निकल चुके हैं। एंड ओवरऑल आज का जो हमने प्रॉफिट बुक किया अपना thirteen thousand four hundred and thirty rupees का प्रॉफिट है and just half an hour का प्रॉफिट ये है। सो, आज का trade बहुत ही फास्ट मोमेंटम हम लोगों ने कैच किया बजाज फाइनेंस के अंदर एंड अभी भी प्राइस हमारा देखिए अपसाइड पर है, लेकिन रिट्रेसमेंट, ओके रिट्रेसमेंट बनता है जिस रेंज पर हमने बुक किया है। आई थिंक अभी प्राइस में अगर अपसाइड का मूव होता है तो ठीक ठाक मूव हो जाए, बट अगर साइडवेज होता है तो ये थोड़ी देर तक आपको साइडवेज मोमेंटम ही शो करता रहेगा। लेकिन जो अपनी एनालिसिस थी, जिस तरह से हम लोगों ने प्राइस को एनालाइज किया था कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस रेंज तक प्राइस ने या फिर जिस रेंज का प्राइस ने ब्रेकआउट किया था। वॉल्यूम्स भी आए हैं, प्राइजेस के भी मूव्स देखिए अच्छे अच्छे हुए, zero point five zero percent तक की एक कैंडल बनी है हमारी ये, जो कि एक अच्छा रेशियो होता है प्राइसेस का। Okay, thirteen thousand four hundred rupees का प्रॉफिट है एंड इस वक्त का जो समय जो कैंडल हमारी बन रही है साढ़े दस बजे की कैंडल है और टेन थर्टी हो चुका है और हम पूरी तरह से फ्री हैं, पूरा का पूरा दिन हमारे पास पड़ा हुआ है, अच्छी तरह से एंजॉय करेंगे। Traders, ये कुछ stocks हैं जिनको सेलेक्ट करके हमने आपके लिए रखा है, जिसमें से सबसे पहला स्टॉक है आयशर मोटर का एंड सेकंड स्टॉक है हमारे डीवी स्लैब का। आयशर मोटर के अंदर क्या करना है कि कोई भी रेंज जब हम आपको मार्क करके दे रहे हैं तो उसमें करिए वही जो कि अभी हम डिसाइड कर रहे हैं। बाकी कुछ stocks होते हैं जिनको हम मॉर्निंग में भी शेयर करते हैं अपने टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत सारे stocks हम वहाँ देते हैं शेयर trade करने के लिए। जो स्टॉक हम trade करते हैं वो कभी-कभी हम अपने पब्लिक ग्रुप पे भी शेयर कर देते हैं, जैसे आज भी हमने शेयर किया था और कल भी शेयर किया था, और कभी-कभी हम पब्लिक ग्रुप में शेयर नहीं करके उसको अपने प्राइवेट ग्रुप में भी शेयर करते हैं। सभी stocks के ऊपर नज़र बना करके रखिएगा। जैसे कि आयशर मोटर है, आयशर मोटर के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर बाइंग करेंगे। अगर इसके अंदर शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो भी शॉर्ट नहीं करना है, जाने दीजिए इसको जहाँ भी जाना है, ये जहाँ भी जाएगा, गिर रहा है, सपोर्ट्स पर कर रहा है, कुछ भी हो रहा है, हमें नहीं करना है। आयशर मोटर के अंदर ये जो रेंज हमने मार्क करके दी है, इसको भी हम ग्रुप में भी शेयर कर देंगे, वहाँ से आप लोग इसकी एक इमेज देख सकते हैं। ये जो रेंज हमने मार्क करके दी ऊपर की जो दोनों लाइन्स हमने ड्रॉ की हुई हैं, जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकलेगा आपको यहाँ पर बुलिश जितने स्ट्रक्चर्स होते हैं उनमें से कोई भी स्ट्रक्चर अगर यहाँ पर मिलता है उसके ब्रेकआउट के बाद में आपको यहाँ से बाइंग करनी होगी। बाइंग करने के बाद में सिंपली यहाँ पर आप वन परसेंट के अंदर अंदर ही अपने टारगेट्स बुक करने की कोशिश कीजिएगा, सबसे पहला जो कि टेक्निकली है। एंड दूसरा, अगर मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आपको टारगेट्स बुक करने हैं तो दो रुपये का अगर स्टॉप लॉस आना है, दो रुपये का अगर स्टॉप लॉस है तो चार रुपये का टारगेट बुक करिए। आयशर मोटर के अंदर अंदर आप मान करके चलेगा तीन हज़ार रुपये के आसपास का ये आपकी स्टॉक वैल्यू रखता है। इस केस में पंद्रह रुपये से बड़ा स्टॉप लॉस मत रखिएगा, पंद्रह रुपये के अंदर ही स्टॉप लॉस आए वही सही है। ओके, ये तो बात हो गई इस रेंज की। अब हम इस रेंज के ऊपर बाई करने के लिए ही क्यों बोल रहे हैं, इसको शॉर्ट क्यों नहीं करेंगे। ओवरऑल जब आप यहाँ से देखोगे तो इसके अंदर एक बुलिश मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। किस तरह से, प्राइजेस ने अपना ये जो प्राइस का स्ट्रक्चर है इसको ड्रॉ किया था, low high again low high. यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, लोज ब्रेक हो रहे हैं। ओके, फिर से यहाँ से रिजेक्ट हुआ है प्राइस और फिर नीचे की दिशा में गिर गया। ओके, अगेन ये लो, एक हाई और फिर से ये हाई। यहाँ पर देखिए प्राइस ने क्या किया है, एक ये वाला हाई ब्रेक किया है, अगेन एक ये वाला हाई ब्रेक किया है। इस वक्त जो प्राइस हमारा रुका हुआ है अपने एक सपोर्ट के ऊपर रुका हुआ है और इसने दो स्विंग्स ऑलरेडी ब्रेक किए हुए हैं। अब क्योंकि ये भी मेरा एक स्विंग पॉइंट है और प्राइस मेरा इस रेंज के ऊपर है, डाउन साइड के सपोर्ट्स के ऊपर प्राइस अप साइड की तरफ चढ़ के गया है। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट ब्रेकआउट आपको देखने को मिले हैं। इस वजह से जो सेलर्स हैं यहाँ पर हमको उनकी पावर्स नज़र नहीं आ रही हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ कि जो कैंडल्स बनी हुई हैं कोई सेटिस्फाइंग कैंडल नहीं है। तो प्राइस जो अपने स्विंग्स को ब्रेक कर रहा है, मे बी चांस है कि अगर प्राइस कल के दिन आयशर मोटर अपने इस रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक कर देता है तो अच्छा मूव आपको देखने को मिलेगा। नज़र बना के रखिएगा इसके ऊपर। बाइंग ही कीजिएगा, अगर सेलिंग मिलती है तो मत कीजिएगा। एक जो दूसरा स्टॉक है वो डिविस लैब का है। अभी डिविस लैब में क्या हो सकता है, देखिए इसके अंदर दो तरफ के मूव हो सकते हैं। मार्केट की कंडीशन को देखते हुए ही काम करना होगा। आप इसके अंदर कोशिश कीजिएगा, अगर सेल करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो सिर्फ और सिर्फ सेलिंग कीजिएगा। सेल कीजिएगा जस्ट बिकॉज ऑफ जो इसका बेसिक मूवमेंट हमको अभी जो बेसिक स्ट्रक्चर नजर आ रहा है, एक हाई लगा देने के बाद में ये अपने लोज लगा रहा है। प्राइस ने देखिए क्या किया था, यहाँ पर एक स्विंग लगाया था और स्विंग के बाद में इस रेंज के ऊपर सस्टेन नहीं हो पाया और वापस से नीचे गिर गया। अभी नीचे जो गिरा है तो एक ये वाली जो कैंडल है हमारी, इसके नीचे ही प्राइस अपना रिजेक्ट हो रहा है, रिजेक्शन ले रहा है। इस रिजेक्शन के ज़रिए हमें क्या पता चल रहा है कि ये वाली जो रेंज है इसको भी चलिए मार्क करके हम ग्रुप में शेयर कर देंगे, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। यहाँ से भी देखिए प्राइस मेरा रिजेक्ट हो रहा है। सेशंस में क्या हो सकता है, लाइव मार्केट सेशन में इसको सिर्फ और सिर्फ सेलिंग के लिए देखिएगा, लेकिन रेंज कौन सी होंगी आपकी, ये वाली रेंज, डबल रेंजेस, इनके पास से ही आपको देखना। प्रीवियस जो स्विंग्स हैं, ये वाला पॉइंट, इनको थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये और अगेन ये, ये चार जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हमने किए हैं, ये चारों के चारों एक बहुत इंपॉर्टेंट जोन क्रिएट कर रहे हैं डिविस लैब के अंदर। कोशिश कीजिएगा इसके अंदर कि सेल ही करें। ओके, और जैसा कि हमने बताया ग्रुप में मॉर्निंग में भी कुछ stocks हम शेयर कर देते हैं, सो वहाँ से भी आप देख सकते हो। So thank you, good bye. And कल जो stocks दिए थे उन्होंने अच्छा मूव किया था और उम्मीद करते हैं आज जो stocks दिए हैं इन्होंने भी, ये भी कल के दिन अच्छा मूव करेंगे। Good bye and we will meet again.